सब्सक्राइब कीजिए गुरुकुलहट चैनल को और बैल आइकन को दबाईए देखने के लिए लेटिस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले हलो गाईज आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि SSC CHSL का जो टियर वन एक्जाम हुआ था उसका आज रिजल्ट डिकलेर हो गया है कट-off marks भी जारी हो गया है और रिजल्ट भी डिकलेर हो गया है तो आप SSC की जो वेबसाइड है main website ssc.nic.in पर जाकर रिजल्ट चेक कर सकते हैं या तो उपर वाले आइकन से रिजल्ट में जा सकते हैं नीचे इसकी main page पर आएंगे तो वहाँ भी आप देख सकते हैं मैंने और डाउलोड कर रखी है तो मैं आपको दिखा देता हूं कि रिजल्ट क्या रहा है ये रिजल्ट वाली PDF फाइल है ठीक है यहां जाकर आप अपना roll number सर्च करके आप देख सकते हैं कि आपका इसमें number है या नहीं है ठीक है और बागी मैं आपको इसकी जो cut off है वो आपको दिखा देता हूं और बता देता हूं कितने marks पर cut off रही है इस बार तो guys आप देख सकते हैं यहां पर जो desk creative paper है tier 2 उसके लिए जो qualify student है उनके बार मैं आप दिखा देता हूं कुल मिलाके 30,57,993 candidate इस exam में appear हुए थे और total जो pass हुए है वो है 53,201 और cut off कुछ इस तरीके से है unreserved category के लिए 127.50 रही है OBC category के लिए 120 और SC के लिए 108 और ST के लिए 99 कुल मिलाके UR unreserved category के लिए 14,57, OBC के लिए 20,813, ST के लिए 3,509 और SC के लिए 7,809 candidate को qualify किया गया है ठीक है तो 53,201 total student इसमें qualify किये गए है tier 2 के लिए tier 2 के लिए descriptive paper होगा ठीक है तो उसके बार में आपको जल्द ही जानकरी मिल जाएगी पर आप देख सकते हैं तो जल्द ही उसका आपको पता चल जाएगा कि वो एक्जाम कब होना है फिलाल जो cut-off के जो कयास लगाए जा रहे थे कि cut-off इस बार जो CHSL की cut-off है वो जंप करेगी तो उस हिसाब से मैं देखता हूँ तो cut-off कोई खास ज्यादा हाई नहीं रही है नॉर्मली LDC या CHSL एक्जाम की हमेशा cut-off इतनी तो रहती है लेकिन जैसे अगर CGL से comparison किया जाए तो जो last time गई थी 137.5 तो वो अपने आप में एक तोड़ा सा शौक करने वाली cut-off थी लेकिन यहां पर बिल्कुल भी मैं नहीं मानुगा कि इतनी हाई cut-off है एक average cut-off है इतनी तो हर बार होती ही है और वैसे भी यह tier 1 के लिए है ठीक है तो बस आपको इसी वीडियो के जर्याद रिजल्ट की ही जानकारी देनी थी और cut-off की बारे में बताना था